नमस्कार, अब देख रहे हैं सीवान एक्स्प्रेस ओनलाइन बढ़हडिया बलोक के सरजमी पे एक बर फीर से फुटबॉल टूनामेट का इतिहास दोहराते हुए आज से पहला उद घाटन मच का सुभाराम हुआ बता दू बढ़हडिया बलोक में हर साल गाधी मजरुल हक साद भावना किरके टूनामेट का आगाज पूर्व संसद मुहमद सहाबुदीन के सनक्षन में खेलाया जाता है आज पहला मच हाबरा कलब कुलकता बनाम गोपाल गज के बीच में हुआ मैच रोमाचकरा पहला हाब के खेल में गोपाल गज ने कोलकता को एक गोल मार कर बढ़हत बना ली वहीं दूसरी हाब के खेल में जब सुरू हुआ तो कोलकता ने गोपाल गज को एक गोल मार कर बराबरी कर ली लाट समय तक दोनों टीमें बराबरी परही फिर मैच रेपरी के निर्ने के मताबिक पलांटिक मारी गई जिसमें कोलकातक ने एक गोल बढ़त बना कर जीत दर्ज कर ली इस टूनामेट में मुख्य अतिती के रूप में आई हुए थे पूर्व संसत के सुपूत्र उस्रामा साहब शिवान सदर से बिधायक और भिहारी चोधर जी एम बरावली गोल्ड कॉप के अधियक्ष अमिताब यादो जी लिलावची गीरी जी लाकी बाबू मच दाक्टर महमद साबदीन साहब थे और उनके साथ हम लोग थे वो सांसत थे उन्हीं ने इस टूर्णामेंट को चलाने के लिए सुकृति दिया और हम तमाम लोगों के साथ उन्होंने आगे बढ़ करके इसमें काम किये और तब से आज तक यहां के जो टीम है जो आयोजन समीती है वो है आयोजित करती है यह है आयोजन और हम तमाम लोग इसमें समलित होते रहे हैं आज भी यह आयोजन हबड़ा के टीम और गोपाल गंच के टीम दोनों के बीच यह सुर्वाती ओपनिंग मैच है हम तमाम लोग इसमें हैं सामा जी हैं इंदर देव जी हैं महमुद साब हैं सामुल सिदिकी जी हैं इनका नाम नहीं रखना ठीक नहीं होगा लकी जी हैं हम लोग तो इसमें पूरा जम्हें रहते हैं और आवाज क्या उठाना है यहां मैच हो रहा है और हीना साब और हमसे बात चित हुई थी कि कुछ बरसों से स्पोर्ट में एक्टिविटी नहीं है इसलिए उनसे हमसे बाते हुई कि हम लोग फुटबॉल जो बड़े मतलब पसंदगी वाला यह खेल है सिवान के लिए बड़े इंट्रेस्ट लोगों को रहता है इसमें तो मैंने कहा कि नहीं हम लोग इसको सुरू करें तो उनके स्वकृति और हम बिल्कुल तैयार अपने साथियों के साथ है और चुकी बिहार बिधान सबा का सत्र चल रहा है उसमें भी हम लोगों की उपस्तिती आवस्यक है इसलिए कि भिन्मिन समस्याओं का निदान के लिए बिधान सबा में मानिय सदस अपने बात को उठाते हैं वो भी जनहित का काम है और इस जिला के ही और बिहार के ही काम है परंतु सत्र समाप्त होने के बाद हीना जी और मैं और तमाम लोग बात करके और थोड़ा गर्मी भले ही हो जाया लेकिन फुटबॉल टुड़ामेंट अखिल भारती अस्तर पर हम लोग कराएं हम सब आर्गेटी के लोगों के साथ साथ बड़हरिया के जो डौजवान है उनके वनोबल के कारण यह हर साल फुटबॉल होते रहा है क्रिकेट मैच भी होते रहा है इसलिए मैं अपने तरब से इनको धन्यवाद देना आज है धन्यवाद देता हूं कि आगे साल भी से जम काया करते थे वह बंद हो गया था उसको हम लोग शुरू कराएं और खेल का आयोजन कराने का काम किया मैं तमाम बढ़हरिया के जनता को और जो दर्सक है और जो हमारे में हमाना है सब को धन्यवाद में देता हूं कि आप अपना जो है कि इसी तरह सोजोग दे हमागे तुन करते हैं कि करना है